हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर दीपिका और आज मैं एक्सप्लेन करूंगी आपको डेंटल इम्प्लांट्स के बारे में। आपने बहुत जगह सुना होगा, मैंने डेंटल इम्प्लांट्स कराया, डेंटल इम्प्लांट्स बहुत अच्छे होते हैं, dental implants is a permanent option tooth replacement के लिए। लेकिन डेंटल इम्प्लांट्स है क्या? तो आइए हम डिस्कस करते हैं डेंटल इम्प्लांट्स के बारे में in detail.
PERMANENT TOOTH REPLACEMENT के दो ऑप्शंस होते हैं, पहला ब्रिज और दूसरा इम्प्लांट। ब्रिज के लिए हम क्या करते हैं, जब एक दांत मिसिंग होता है तो हम अगल-बगल के दांत से सपोर्ट लेके एक ब्रिज बनाते हैं और एस्थेटिक और फंक्शन को रिस्टोर करते हैं। जब हम खाना चबाते हैं तो सारे फोर्सेस हमारे दांत के लॉन्ग एक्सिस से होते हुए हमारे बोन तक ट्रांसफ़र होते हैं। इन केस ऑफ ब्रिज, अगल-बगल वाले दांत पे एक्स्ट्रा प्रेशर होता है उस मिसिंग दांत की वजह से, and over a period of time हो सकता है कि अगल-बगल वाले दांत वीक हो जाएं because of bone loss due to extra pressure. In case of dental implant, जहाँ पे एक दांत मिसिंग होता है वहाँ पे हम बोन से सपोर्ट लेके उस दांत को रिप्लेस करते हैं। अगल-बगल वाले दांत नॉर्मल फंक्शन करते हैं without any extra pressure. Dental implant दांत के रूट के जैसे फंक्शन करता है। स्टेप्स ऑफ डेंटल इम्प्लांट। सारे स्कैन्स, एग्जामिनेशन और इवैल्यूएशन के बाद इम्प्लांट का साइज सेलेक्ट किया जाता है। सबसे पहले हम इम्प्लांट को बोन में प्लेस करते हैं। उसके बाद उसके ऊपर एक कनेक्टर लगाते हैं जिसे हम अबटमेंट कहते हैं, और फाइनल स्टेप अबटमेंट के ऊपर हम क्राउन फिक्स करते हैं। डेंटल इम्प्लांट एक बहुत कॉमन प्रोसीजर है जो डेंटल क्लिनिक में अंडर लोकल एनेस्थीसिया परफॉर्म किया जाता है। इम्प्लांट को हड्डी में प्लेस करने के लिए हम डिज़ायर्ड साइज़ का ड्रिल यूज़ करते हैं। इम्प्लांट के लिए जगह बनाते हैं, फिर वहाँ पे इम्प्लांट को ड्रिल करके फिक्स कर दिया जाता है और उसे टू टू थ्री मंथ्स के लिए हील होने के लिए छोड़ देते हैं। ये टू टू थ्री मंथ्स में इम्प्लांट के ऊपर बोन डिपॉजिट हो जाता है, जिसके कारण इम्प्लांट बोन से फ्यूज़ हो जाता है और फिक्स हो जाता है। बोन हीलिंग कंप्लीट होने के बाद हम ऊपर से क्राउन फिक्स करते हैं for normal function. Dental implant titanium और titanium अलॉय से बनाए जाते हैं, जो कि बायोकम्पैटिबल हैं और रिएक्शन और फेलियर रेट बहुत कम होते हैं। Most of the dental implants ferromagnetic metals नहीं होते हैं, जो बिल्कुल सेफ हैं अगर किसी पेशेंट को एमआरआई कराना है at any point of life. अगर आपने डेंटल इम्प्लांट कराया है, मेंटेनेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको उसे अपने नेचुरल टीथ जैसा केयर करना होता है। Proper brushing, flossing is very important.
अगर आपका इम्प्लांट पीछे के दांत में है जहाँ पे फ्लॉस करना मुश्किल हो जा रहा है तो आप जेट फ्लॉसर यूज़ कर सकते हैं। फॉलो अप के लिए रेगुलर इंटरवल्स पे अपने डेंटिस्ट को विजिट करें।
DENTAL IMPLANT से एक सिंगल दांत, मल्टीपल दांत या फिर जिसके एक भी दांत नहीं है वो भी DENTAL IMPLANT करा के अपने दांत रिप्लेस करा सकते हैं।
सो, ये था ऑल अबाउट DENTAL IMPLANTS. मैंने अपनी तरफ से सारी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, कुछ पूछना है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हम ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे। Thank you.